हाई एविवान वेलकम टू कोक इजी विट साक्षी आई होप आप सभी को मेरी सारी रेसिपी बहुत पसंद आ रही हैं उसी के साथ में लेकर आई हूँ अपनी आज एक नई रेसिपी जिसका नाम है कश्मीरी दम आलू जिसके लिए हम लेंगे आठ आलू लिये हैं मैंने जि कश्मीरी लालमेच, दो चमच जीरा, एक चमच हींग, एक बड़ा चमच धनिया पाउडर जिसको मैंने दरदरा पीस लिया है एक चमच soft powder, आधा चमच हल्दी, एक चमच cardamom powder, एक चमच salt, एक चमच kitchen king, एक चमच ginger garlic paste, एक चमच कश्मीरी लाल मेच और एक चमच गरमसा सबसे पहले दही लेंगे, दही के अंदर हम दालेंगे कश्मीरी लाल मेच, साथी साथ थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा kitchen king और इन सारे चीदों को अच्छे से mix करेंगे और 10 से 15 मिनट के लिए इसको इस तरीके से ही रख के छोड़ देंगे अब आलू लेंगे और उसको फोप की हेल्प से उसमें इस तरीके से शीद कर देंगे सारे आलू मैं इसी तरीके से करूँगी मैं अब आलू को फ्राई करेंगे हम इस तरीके से दालेंगे सारे आलू और उसको golden brown खुने तक फ्राई करेंगे दोनों साइड से दो मिनट के बाद चेक कर लेते हैं कि नीचे से फ्राई हुआ है ये नहीं देखें ये फ्राई होना स्टार्ट हो गया है और अब इसी तरीके से इसको नीचे से भी हम फ्राई करेंगे आलो दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं अब एक पैन लेंगे उसमें सारे खड़े मसाले और जीरा दाल के ड्राय रोस्ट करेंगे जब तक इसमें से खुश्बूना आने लगे और उसके बाद इसको मिक्सी में डाल के ग्राइंड कर लेंगे इस तरीके से मैंने मिक्सी में इसको ग्राइंड कर लिया है कड़ाई लेंगे उसमें डालेंगे सबसे पहले जीरा जीरे को अच्छे से भूलने देते हैं आप डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट साथी साथ हल्दी दर्या पाउडर कश्मीरी लाल मिर्च यह बहुत ही बढ़िया कलर देगा इसको और अब इसमें दा देंगे केचिन केंग सारी चीज़े अच्छे से मेक्स करेंगे और एक मिनट के लिए सारे मसालों को इसके साथ पकाएंगे और आप इसके अंदर दालेंगे जो स्टार्टिंग में मिक्स्चर हमने तयार किया था कर्ड का अच्छे से चलाएंगे सारी चीज़े और इसके अंदर आड करेंगे हींग साथी साथ इसमें दालेंगे गरम मसाला और अब इसको एक से दो मिनट तक हम पकाएंगे अब इसमें दालेंगे एक कप पानी ग्रेवी हलकी हलकी सी थेखोनी स्टार्ट हो गई है अब इसी स्टेज पर आड करेंगे जो खड़े मसालों का हमने पाउडर बनाया था वो साथी साथ कार्डेमों पाउडर और सॉफ पाउडर अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसमें दालेंगे आलू और साथी साथ इसमें सॉल्ट आड करेंगे और अब इसको ढख के पकाएंगे साथ से आठ मिनिट तक साथ आठ मिनिट हो गए हैं अब इसको चेक कर लेते हैं ग्रेवी अच्छे से बनके गाड़ी हो गई है अगर आपको जादा थिक पसंद है तो आप इसको और पकाएंगे थोड़ी और गाड़ी हो जाएगी और अब इसको ऊपर से दालेंगे हम इस तरीके से कस्तूरी मेथी और साथी साथ हरा धनिया और अब इसको सर्विंग बोल में लिकाल लेते हैं तो फाइनली कश्मीरी दम आलो इस रेडी तो सर्व अगर आपको मेरा ये रेसिपी पसंद आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइप शेयर करना ना भूले साथी साथ मेरी और रेसिपी देखने के लिए मेरे चानल कुक इजी विच साख्षी को यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें और फेस्बुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना ना भूले अपने comments, feedback, suggestion और special requests भी अमार साथ शेयर कीचियें तिल दन, happy cooking!